किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो में हम बात करेंगे, जैसा कि दोस्तों अभी लहसुन की बुआई का समय नज़दीक आ गया है और किसान भाई लोग अब इस बार भी ऊटी लहसुन की बुआई कर रहे हैं। जैसा कि इस बार ऊटी लहसुन का भाव सबसे ज़्यादा देखने को मिल रहा है, फिर भी बिजवारा काफ़ी ज़्यादा किसानों को महंगा मिल रहा है। बीस हज़ार से पैंतीस हज़ार रुपये के मध्य किसानों को ऊटी लहसुन का बिजवारा मिल रहा है, फिर भी किसान भाई लोग ऊटी लहसुन की बुआई करने में जुट गए हैं। अभी हमने भी दो दो बीघे की लहसुन की बुआई ऊटी लहसुन की कर दी थी, जो कि हम तैंतीस हज़ार रुपये कुंटल का बीज लेकर आए थे। तो इस प्रकार से हम लहसुन की बुआई किस प्रकार से की है, पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बात करने वाले हैं। दोस्तों इसके पहले हमने इसमें मक्का की बुआई की थी। मक्का की कटाई करने के बाद हम इसमें जो हमारा लहसुन है उसकी बुआई कर दी है। हमने ऊटी लहसुन का बीज खरीदा था, उसकी बुआई की थी। हमने खेत की अच्छी तरह से दो बार हक्का जुताई कर दी थी। उसके बाद इसमें कुली निकाल दी। उसके बाद में हम इसमें फर्टिलाइज़र डाले हैं। अब हम इसमें बात करते हैं कि हमने जो लहसुन की बुआई के लिए खाली खेत में कौन-कौन से फर्टिलाइज़र का उपयोग किया है। तो मैं आपको एक एक फर्टिलाइज़र का नाम और उसके अंदर कौन-कौन से टेक्निकल पाए जाते हैं और कितना प्रयोग किया है, पूरी जानकारी के साथ बात करूंगा। तो दोस्तों हमने खाली खेत में सबसे पहला खाद लिया है उत्तम कंपनी का सल्फर। दोस्तों सल्फर हमने इसमें लिया है पाउडर वाला सल्फर, क्योंकि दोस्तों लहसुन को कंद बढ़ाने के लिए सल्फर की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है। इसके अलावा हमने लिया है इसमें एसएसपी खाद। एसएसपी खाद में हमने विभू खाद का प्रयोग किया है। विभू एक नेचुरल प्लांट फूड न्यूट्रिएंट है। इसके अंदर अनेक प्रकार के सूक्ष्म पोषक तत्वों का कॉम्बिनेशन होता है। जिंक के अलावा भी इसके अंदर मैग्नीशियम, कैल्शियम, बोरान, मोलिब्डेनम जैसे सभी प्रकार के उर्वरक मौजूद हैं। तो हमने ये वाला प्रयोग में लिया है। इसके अलावा हमने इसमें एन पी के बारह बत्तीस सोलह खाद का भी प्रयोग किया है। बारह बत्तीस सोलह खाद पौधे की उच्चतम ग्रोथ के लिए सबसे उच्चतम खाद माना गया है, इसलिए हमने इसमें एन पी के बारह बत्तीस सोलह का प्रयोग किया है। इसके अलावा हमने इसमें श्री राम कंपनी की जिंक सल्फेट खाद का प्रयोग भी किया है, जो कि पौधे की ग्रोथ और फसल की बढ़वार के लिए सबसे आवश्यक पोषक तत्व हैं। इसके बाद हमने इन सभी उर्वरकों को अच्छी तरह से मिक्स किया है। जैसे कि आप देख पा रहे हो हमारे भैया इन खादों को अच्छी तरह से मिक्स कर रहे हैं। इसके बाद हमने इसको खेत में समान रूप से छिड़का है। जैसा कि आप हमारे वीडियो में देख पा रहे हो, इस तरह से अगर आपके खेत में हवा चल रही है तो हवा के विपरीत आपको धीरे-धीरे आपको अपने खेत में छिड़कना चाहिए। जैसा कि आप हमारे वीडियो में देख पा रहे हो, इस प्रकार से आपको खेत में छिड़क देना चाहिए। एक बात का विशेष ध्यान रखें कि यह धुएंदार होता है, यानी कि धुएं की तरह होता है, तो ये हवा में ज़्यादा उड़ता है। तो आपको इसको धीरे-धीरे आपको अपने खेत में बिखेर देना चाहिए। दोस्तों, बिखेरने के बाद आपको फिर अपने खेत में कूली तो निकाली दी है, फिर इसमें आप डोलिया बना सकते हैं। डोलिया बनाने के बाद आप लहसुन की चुपाई कर सकते हैं। हमने दो बीघे की लहसुन की चुपाई की है और अभी जो हमने लहसुन की चुपाई की है वह आज हमारा बीस दिन के आसपास का हो गया है और कहीं कहीं पर कुछ कलियाँ अंकुरित हो गई है और बाहर आ गया है और हमने इसमें स्प्रिंकल लगा दिए हैं। स्प्रिंकल से हम अब लहसुन की पिलाई कर रहे हैं। तो इस प्रकार से हमने अपने क्षेत्र में लहसुन की खेती की है। आप अपने क्षेत्र में लहसुन की खेती कितनी कर रही हैं और कैसे करते हैं, आप हमें कमेंट के माध्यम से अवश्य बताइए। धन्यवाद किसान भाइयों, जय जवान जय किसान।